हेलो स्टुडेंट्स, गुड मॉनिंग, आज हम पढ़ेंगे क्लास 12, एक्सराइज 5.5, एक्सराइज 5.5 में आपको फंक्शन दे रिखा है लोगर्थम फंक्शन, अब हम लोगर्थम फंक्शन का डेरिवेट्व पढ़ेंगे, देखो कुछ फॉर्मली दीवें, आपको पढ़ेंगे, लोग ओफ E, यह हमार पास होता है, बेस है, लोग ओफ E बेस है, और यह हमार पास E है, और जब भी लोग ओफ E साथ आते हैं, तो मिशा किसके एकवल होता है, वो 1 के एकवल, या फिर यह बोल देते हैं कि लोग से E cancel हो गया, लोग 1 हमार पास क्या होता है, 0, log of x y कोई भी दो हमार पास variables की multiply है और उससे आगे क्या है log तो दोनो variables को हम अलग-अलग कर सकते है log of x प्लस log of y next है log of x by y divide में दे रखे दो variable तो क्या करेंगे log of x minus log of y next है हमारे पास है log of x की power n अब मेरे पास क्या है log of x की power n तो power क्या हो जाएगे मार पास power आगे आजाएगी और जो function वो as it is रहेगा ठीक है तो क्या आजाएगा n मार पास आगे आजाएगा और क्या बचेगा मार पास log of x n आगे आगे log of x next है log of y x is equal to यह मार पास base है जब यह मार पास होता है base changing formula base को change करने के लिए तो क्या करते है y की जगे log of ax और log of ay ठीक है बट आपके उसमें slayvus में नहीं आएगा यह हो सकता है शायद miss language कादी exercise में हो जाए last वाली exercise में काद question बटे ऐसा मुस्किल है आपका मिंड़ना next है e log of fx e की power में log of fx है तो e से log cancel हो जाता है क्योंकि e से log मैंने उपर बताया था दोनों का log और e अगर आ जाता है तो one हो जाता है तो यह पूरा-पूरा cancel हो गए क्या बचेगा है इस देटेश है fx अब हम इसी पे base करेंगे questions exercise 5.5 question number first first क्या है differentiate the following function given in question 1, 2, 5 question 1 से लेके 5 तक सभी question में क्या करेंगे differentiate करेंगे कैसे cos x, cos 2 x, cos 3 x हमारे पास function कितने है तीन function है अगर मिज में u into v into w यह formula लगाएंगे तो हमारे पास बहुत length ही होगा क्योंकि 2 को एक बार as it is रखेंगे third का फिर इन 2 को as it is फिर third का कर देंगे फिर इन 2 को as it is इसका करेंगे तो ऐसे बहुत बढ़ा होगा इसके लिए हम क्या करेंगे let y is equal to जो function दे रखेंगे इसको y के equal लेके चलेंगे कि y is equal to first function मान लिए हमने इसको क्या नाम दे दिया first equation taking log both side, दोनो side हमने क्या रख दिया log तो इधर क्या आजएगा log of y is equal to इधर क्या आजएगा पूरे function से आगे क्या लगेगा log log of cos x cos 2 x cos 3 x फिर log of और function हमारे पास क्या है multiply में तो multiply के लिए हमारे पास क्या log of x y का क्या था log of x plus y अगर यहाँ पे 3 है z भी है तो plus में क्या आजएगा log of z z आजएगा एक और भी है तो एक और आजए जितने भी है हमारे पास multiply सभी plus में आ जाते हैं ठीके तो अब हम इसको उपन कर सकते हैं क्या करेंगा log y is equal to log of cos x plus log of cos 2 x plus log of cos 3 x यह हमने सभी को उपन कर लिया अब हम इज़ी लिस का derivative निकाल सकते हैं differentiate with respect to x log y का क्या हैगा 1 by y और y का dy by dx is equal to log of cos x log of cos x है log है इसका पर्मन क्या आजएगा 1 by cos x multiply cos का क्या आजएगा minus sin x plus log of cos 2 x log है तो 1 by cos 2 x multiply cos 2 x का minus sin 2 x और 2 x का 2 आजएगा plus log of cos 3 x log of cos 3 x है 1 by cos 3 x into cos 3 x का क्या आजएगा minus sin 3 x multiply 3 x का मारे पास क्या आएगा 3 तो dy by dx is equal to यह इदर y divide में था इदर लेके आएगे multiply में आएगा minus sin by cos क्या होता है 10 x minus 2 as it is लेख लिया sin 2 x by cos 2 x 10 2 x minus sin 3 x by cos 3 x 10 3 x dy by dx is equal to y की value हमारे पास क्या थे equation first में cos x cos 2 x cos 3 x into minus हमने common ले लिया 10 x plus 2 10 2 x plus 3 10 3 x यह हमारे पास आजएगा next है हमारे पास question number 2 question number 2 में आपके पास क्या दे रखे है square root of x minus 1 into x minus 2 divided by x minus 3 x minus 4 into x minus 5 आपको यह function दे रखे है तो इसको म क्या करेंगे y के equal मिले के चलेंगे y is equal to function इसको मने equation number 1 नाम दे दिया अब क्या करेंगे taking log both side दोनों side log लगाएंगे taking log both side कर दिया इधर क्या आजएगा log of y इधर क्या आजएगा log of function अब यहां पर हमारे पास देखो log of function है तो यह जो हमारे पास power है यह कितनी है 1 by 2 और हमारे पास एक formula है log of m की power n यह function है और function की power कितनी है 1 by 2 क्यों की root है root क्या होता 1 by 2 तो हमारे पास क्या होता जब log आगे आता है तो क्या आजएता है n को आगे ले लेते है और log of m, तो हमारे पास 1 by 2 पावर को तो आगे ले लेंगे, और function क्या हो जाएगा, log of x minus 1, x minus 2, x minus 3, x minus 4, x minus 5, फिर log of m by n हो गए हमारे पास है, यहाँ पर हमने क्या formula लगा है, log of m by n, क्या formula है, log of m minus log of n, यह formula लगा दें, log of m, m हमारे पास क्या है, x minus 1, x minus 2, minus log of n क्या है, log of x minus 3 into x minus 4 into x minus 5, एक बार फिर से formula मनगा log of m, n, दो variable multiply, तो इनको plus में open कर देंगे, 1 by 2 log of x minus 1, plus log of x minus 2, minus log of x minus 3, फिर ये भी सारे plus में होंगे, बटागे minus है, तो सारे क्या होंगे, minus, minus log of x minus 4, minus log of x minus 5, अब हम इसको easily differentiate कर सकते हैं, करो differentiate with respect to x, log y का derivative क्या हैगा, 1 by y, और y का dy by dx, is equal to 1 by 2 भार ले लेंगे, log of f function में तो log है, तो 1 by में आजेगा, 1 by x minus 1, और x का derivative क्या होगा, 1, plus इसका derivative क्या आजेगा, 1 by x minus 2, और x का 1 होजेगा, minus इसका, 1 by x minus 3, minus 1 by x minus 4, minus 1 by x minus 5, dy by dx है, अब इदर y था, multiply में थाइदर है, sorry, divide में थाइदर आएगा, multiply में y by 2 मार पास पहले से है, और अंदर function as it is, अब y की value मार पास क्या थी, यह आपके पास y की value थी, तो 1 by 2 को आगे लिख लेंगर y क्या है, root x minus 1 into x minus 2, divided by x minus 3, x minus 4, x minus 5, into 1 by x minus 1, plus 1 by x minus 2, minus 1 by x minus 3, minus 1 by x minus 4, minus 1 by x minus 5, यह आजाएगा, हमार पास आंस्वर, next है, हमार पास question number 3, question number 3 क्या है, log of x की power cos x, यह हम किसके लिए लगाते हैं, जब हमार पास variable की power क्या है, variable, अगर हमार पास variable की power constant है, तो power को आगे लेके और एक power कम कर देते थे, बट जब variable की power variable आ जाते हैं, तो हमें क्या लगाना है, taking log both sides, देखते हैं, let y is equal to log of x की power cos x, अब क्या करेंगे, taking log, both side, दोनो side हमने log लगा दिया, तो इदर क्या आजेगा, log y is equal to log of x, log x की power cos x है, और power आगे है, जो power है, वो आगे आजेगे, मार पास cos x आगे आजेगा, into log of x, अब differentiate with respect to x कर देंगे, log y का आएगा, 1 by y, और y का dy by dx, is equal to cos x हमार पास as it is जाजेगा, into, इस log का करेंगे, तो 1, ये by में चला जेगा, 1 by log x, फिर इस log x का करेंगे, तो ये x by में जाएगा, 1 by x, plus, फिर function second को as it is रखेंगे, और cos x का क्या आजेगा, minus sin x, dy by dx, दरवन y, y, ये इदर आएगा, y हो जाएगा, यहाँ पर क्या आजेगा, cos x divided by x log x, minus, ये plus minus minus आजेगा, sin x log of log x, y की value मार पास क्या थी, log x की पावर cos x, as it is रखेंगे, log x की पावर cos x, into cos x, by x log x, minus sin x, log of log x, next है मार पास question number 4, x की पावर x minus 2 की पावर sin x, अब मार पास दो आगए function ऐसे ही, तो इन दोनों के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अलग-अलग कैसे, let y is equal to x की पावर x minus 2 की पावर sin x, दो function है, हमने put कर लिया कि जो first function हो, उसको u, और second function को क्या मान लिया, v, तो y is equal to क्या आजएगा, u minus v, फिर हम derivative निकाल लेंगे, तो y का क्या आजएगा, dy by dx, और u का क्या आजएगा, du by dx minus v का dv by ds, इसको हमने first equation का नाम दे दिया, अब हम अलग-अलग के लेंगे, u is equal to, देखो, now u is equal to क्या है, x की power x है, variable की power variable, तो क्या करेंगे, taking log है, both side, अब taking log both side क्या, इधर क्या लगेगा, log of u is equal to, इधर क्या आजएगा, log of x की power x, पावर आग गया जाएगी, तो क्या होजएगी, x log x है, log of u is equal to x log x है, differentiate with respect to x है, log of u का क्या आएगा, 1 by u, और u का du by dx, is equal to, x as it is रहेगा, multiply log x का 1 by x, plus log x as it is रख लिंगे, और x का 1 आजएगा, du by dx is equal to, x से x cancel होजएगा, इधर u को इधर लेके आएगे, तो u हमारे पास क्या है, x की power x है, x की power x into, यहाँ क्या बचेगा, 1 plus log x, इसी तरह से second function हमारे पास क्या है, 2 की power x, तो हम second function v है, हमारे पास v को किसके लिए चलेंगे, v is equal to 2 की power x, अब differentiate with respect to x कर देंगे, क्योंकि constant की power variable है, और constant की power variable है, तो मैंने एक formula बताया था आपको, a की power x का, बताया था आपको, एक बार as it is रखेंगे, फिर log of a, multiply derivative of a x, जो हमारे पास power उसका derivative, यह function, formula था हमारे पास पिछली exercise में हमने discuss किया था, v is equal to यह दें रखेंगे, तो differentiate with respect to x, sir, with respect to x, dv by dx is equal to 2 की power sin x, as it is रखेंगे, फिर log of base हमारे पास क्या 2, multiply derivative of किसका, power, power क्या है, sin x, dv by dx is equal to 2 की power sin x, into log 2, multiply sin x का क्या आजएगा, cos x है, इसको हमने लिग दिया, 2 की power sin x, cos x into log 2, अब हम इस पूरे को equation first में पुट कर देंगे, first में क्या था, du by dx और dv by dx, दोनों को पुट कर दिया, dy by dx है, du by dx क्या है था, हमारे पास, x की power x, 1 plus log x, minus है बीच में, और dv by dx क्या आगा है, 2 की power sin x, cos x into log 2, next है, हमारे पास, question number 5, x plus 3 का square, x plus 4 का cube, into x plus 5 का 4, अब हमारे पास function जो दिर्खा, उसको y के equal लेके चलेंगे, let, y is equal to x plus 3 का square, x plus 4 का cube, और x plus 5 की 4, taking log, both sides, दोनों साइडम ने log रख दिया, तो इदर क्या आजेगा, log of y is equal to, log of x plus 3, square x plus 4 cube, x plus 5, 4, log of y is equal to, जो हमारे पास power है, सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, log of m, multiply में सभी, तो multiply में है, तो plus में आजेएंगे, सारे के सारे, log of x plus 3 का square, log of x plus 4 का cube, plus log of x plus 5 का 4, log of y is equal to, जो power है, वो आगे आजती है, log m की power n है, तो n आगे आता है, हमारे पास तो 2 power आगे, log of x plus 3, plus यहां से 3 power आगे, log of x plus 4, plus यहां से 4 power आगे आगे, log of x plus 5, differentiate with respect to x, log y का क्या आजेगा, 1 by y, dy by dx is equal to 2 as it is, और log of x plus 3 का, 1 by x plus 3, plus 3 as it is, और इसका क्या आजेगा, 1 by x plus 4, plus 4 as it is, log of x plus 5, अभी दर 1 by y को इदर लेके आएंगे, तो क्या आजेगा, y आजेगा, और y हमारे पास क्या है, यह function x plus 3 का, square x plus 4 का, cube x plus 5 की 4, into 2 बन जा 2 by x plus 3, और 3 बन जा 3 by x plus 4, plus 4 by x plus 5, यह हमारे पास से answer है, next है हमारे पास question number 6 है, question number 6 में आपको क्या दे रखा है, इसी तरह से 2 function दे रखे हैं, अब हमारे पास से, देखों, let y is equal to x plus 1 by x की power x, पूरे function को किसका equal मानना, y के equal, y is equal to first company, u plus second को v, अब derivative करेंगे, dy by dx, du by dx, plus dv by dx, इस को मने equation number 1 नाम दे दिया, अब u का हम derivative करेंगे, क्या, u is equal to x plus 1 by x की power x है, differentiate करेंगे, तो उससे पहले मारे पास variable है पूरा और उसकी power भी, variable taking log both side, इधर क्या आजेगा, log of u is equal to x, log of x plus 1 by x की power x, power को आगे ले आएंगे, x आगे आगे, log of x plus 1 by x, differentiate with respect to x है, अब with respect to x करेंगे, तो log of u का क्या है, 1 by u du by dx is equal to, यह हमारे पास पूरा का पूरा function, u into v लगा देंगे, x as it is, derivative of log of x plus 1 by x plus log of x plus 1 by x as it is, और derivative of x, इधर हमारे पास क्या है, 1 by u du by dx is equal to x को as it is रख लिया, multiply, अब log of में है जो function, तो एक बार 1 by x में जाएगा, 1 by x plus 1 by x, multiply, x का derivative 1 minus, 1 by x का derivative minus 1 by x square हो जाएगा, प्लस, इसको as it is रख लेंगे, और x का derivative 1, 1 by u du by dx is equal to x multiply, नीचे हमने LCM ले लिया, x आजेगा, तो क्या बचेगा, x की और x के multiply, x square प्लस है, 1 आजेगा, divided by x, multiply, यहाँ से हमने LCM ले लिया, x square, x square अगर मारे पास LCM है, तो x square और 1 की multiply क्या आजाएगी, मारे पास है, x square minus 1, divided by x square, ठीक है, प्लस है, यह as it is रहेगा, x है, x को जब हम उपर लेके आएगे, तो x और x के multiply हो जाएगी, क्या आजेगा, x square by x square प्लस 1, plus multiply x square minus 1 by x square प्लस है, as it is, 1 by u को इदर लेके आएगे, u हमारे पास क्या है, x plus 1 by x की पावर है, x है, into, यह क्या आजेगा, इससे यह cancel, x square minus 1 by x square प्लस 1, plus log of x plus 1 by x है, अब हमारे पास दूसरा function क्या था, v, v हमारे पास क्या था, x की पावर 1 plus 1 by x है, इसमें भी वही formula apply करेंगे, taking log both sides, log of v is equal to log of x की पावर 1 plus 1 by x है, is equal to, जब पावर है, वो आग्या आजेगी, 1 plus 1 by x आग्या आजेगा, और क्या होजेगा, log of x है, differentiate with respect to x, with respect to x derivative करेंगे, तो क्या आएगा, log of v का, 1 by v, dv by dx is equal to, यह as it is, multiply log x का क्या आजेगा, 1 by x, plus log x है, जब आजेगा, multiply 1 का derivative, 0 minus 1 by x का, minus 1 by x square, dv by dx, v को इदर लेके आएंगे, v की value हमारे पास क्या है, x की पावर 1 plus 1 by x into, यहाँ पे हमने क्या किया, LCM ले लिया, और यह क्या आजेगा, x plus 1, और x, x की multiply x square, minus है, यह हमारे पास क्या है, plus minus, minus 0 तो खतम हो जगा, और इसकी multiply 1 by x के रहे, log x है, पूरी को, जो भी हमारे पास, du by dx है, और dv by dx है, इसको equation first में put कर देंगे, dy by dx is equal to du by dx क्या है, x plus 1 by x की power x, x square minus 1 by x, x square plus 1, plus log of x, plus 1 by x है, plus dv by dx हमारे पास क्या दे रखा है, x plus 1 by, 1 plus 1 by x है, as it is रख देंगे, और हम इसकी value, आगे जो हमारे पास function दे रखा है, इसकी as it is है, value put कर देंगे, आज से x square हमने LCM ले लिया, तो क्या आजएगा x square, अब यह मारे पास क्या हो जएगा, x plus 1 minus log of x है, यह हमारे पास as it is आजएगा, यह थे हमारे पास question number 6 है, next question number 7, question number 7 देखू, ऐसे question number 7 में दे रखें, आपको दो function log of x की power x plus x log x है, let y is equal to u plus v, यह u है, यह v आजएगा, मारे पास, where u is equal to, मारे पास क्या दे रखें, log of x की power x है, और v is equal to x की power log x है, और derivative करेंगे, dv by dx is equal to du by dx plus dv by dx आजएगा, इसको अबने equation number 1 का नाम दे दिया, u is equal to log of x है, और उसकी power क्या है, x यह हमारे पास है, यू लेके चल रहे हैं, अब variable की power variable है, तो क्या करते हैंगे, taking log both sides है, log both sides रखेंगे, इदर क्या आएगा, log of u is equal to log of log x की power x है, अब power को आगे लेंगे, तो क्या आजएगा, x log of log x है, differentiate with respect to x करेंगे, तो यह क्या आजएगा, log of u का 1 by u, du by dx is equal to x हमारे पास as it is, multiply log of, log of का क्या तो 1 by log x, multiply log x का कर देंगे, 1 by x, प्लस है, यह हमारे पास as it is रहेगा, और x का क्या आजएगा, 1, अब 1 by u को इदर लेके हैंगे, u हमारे पास क्या है, log of x की power x है, इदर x से x cancel होगा है, क्या है, 1 by log x, प्लस है, log of log x है, अब यहां मारे पास क्या, log of x की power x, इदर हमने LCM ले लिया, log of x है, यह क्या आजएगा, 1 plus log x किसके साथ multiply होजएगा, log x into, यह हमारे पास है, as it is है, अब यहां log x की power x है, यहां log x की power 1 है, इसको उपर लेकिया हैंगे, तो एक power कम हो जाएगी, log of x की power x minus 1, और अंदर का function, as it is रहेगा, इसी तरह next हमारे पास क्या है, v, v हमारे पास क्या x की power, log x है, taking log both sides है, इदर क्या आजएगा, log of v is equal to, हमारे पास x की power, यह variable है न, दोनों, तो क्या करेंग, log of x की power log x, log x को आगे ले लेंगे, तो क्या आजएगा, log x है, into log x है, अब two times होगे, same, तो उसका हमने क्या कर दिया, square, differentiate with respect to x है, अब हमारे पास देखो, log v का क्या आजएगा, 1 by v, dv by dx, is equal to log of, square है, तो power का करेंगे, यह power एक constant है, तो power पहले आगे आजएगे, और log x, multiply, log x का क्या आजएगा, 1 by x है, आप देखो, dv by dx is equal to v, आजएगा, v हमारे पास है, और अंदर क्या आजएगा, 2 log x by x, v हमारे पास क्या है, x की power log x है, into 2 log x by x है, अब यहाँ पे देखो, x है, और यहाँ भी x है, x की power log x है, यहाँ x की power 1 है, इसको उपर लेके जाएगे, इसमें से 1 power minus कर देंगे, तो क्या आजएगा, dv by dx is equal to x की power log x minus 1, into 2 log x है, put in equation, first equation, first में हम दो नोग अप्लाइ करेंगे, dv by dx is equal to du by dx क्या था, log x की power x minus 1, into 1, plus log x, log of log x, plus dv by dx क्या है हमार पास, x की power log x minus 1, into 2 log x, next है हमार पास, question number 8, sin x की power x, plus sin inverse root x है, हमें दे रखा है, तो let y is equal to sin x की power x, दो function है, दोनों को अलग अलग लिख लिए, y is equal to लेके चल पड़े, एक को u मान गे, एक को v मान लिया, फिर इनका derivative करेंगे, first हमार पास क्या है, u, u हमार पास क्या है, sin x की power x है, taking log both side, तो क्या आजेगा, log of u is equal to x आजेगा, log of sin x की power x, x आजेगा, log of sin x है, u into v हो जाएगा, differentiate with respect to x, क्या आजेगा, 1 by u du by dx, is equal to x as it is, log of sin x का, 1 by sin x, into sin x का क्या हुजेगा, cos x है, plus log of sin x as it is, और x का क्या आजेगा, 1, du by dx is equal to u, u हमारे पास क्या है, sin x की power x है, into x as it is, cos by sin क्या है, cotex plus log of sin x है, u की हमने value apply कर दी, sin x की power x, into x cotex plus log sin x है, second है, हमारे पास, v is equal to sin inverse root x है, sin inverse root x है, sin inverse हमारे पास, एक ही function है, तो इसका हम simply derivative कर सकते हैं, क्या आजेगा, dv by dx is equal to, root में, sorry, sin inverse का, जब हम derivative करते हैं, तो हमारे पास क्या आता है, 1 by root 1 minus x square, यह हमारे पास formula है, 1 by root 1 minus x square, यहां x आता है x square, यहां root x है, तो root x का square, multiply, अब derivative किसका करेंगे, root x का derivative of root x, यह हमारे पास क्या आजेगा, 1 by root 1 minus square, से root cancel हो जएगा, 1 minus x into, root x का क्या आजेगा, 1 by 2 root x, dv by dx is equal to, 1 by 2 root x, अब root के अंदर है, दोनों तो multiply हो जएगी, x into 1 minus x, इसके अंदर multiply कर लें, क्या आजेगा, x minus x के राजेगा, फिर हम इसकी value first में put कर देंगे, dy by dx is equal to put in first कर दिया, sin x की power x, x quote x, यह du by dx, plus dv by dx कर दिया हमने, next है question number 9, x sin x, plus sin x की power cos x, दो function है, अलग लग कर लिया, let u is equal to x की power sin x, and v is equal to sin x की power cos x, फिर हम y is equal to u plus v, है इसी तरह हम इसका derivative करेंगे, देखो कैसे, u is equal to kya x की power sin x, taking log both side इदर क्या आजेगा, log of u is equal to, इदर क्या आजेगा, log of x की power sin x, sin x को अगि लेंगे, और क्या आजेगा, log of x, differentiate with respect to x, log of u का क्या आएगा, 1 by u du by dx, is equal to sin x as it is, log x का 1 by x, plus log x as it is, और sin x का cos x, du by dx is equal to 1 by u, u को इदर लिखे हैंगे, u क्या है x की power sin x, अंदर क्या आजेगा, sin x by x plus log x, cos x, अब v हमार पास क्या है, sin x की power cos x, तो taking log both sides, log of v is equal to log of sin x की power cos x, power को आगे लेंगे, क्या आजेगा, cos x आगे लोग of sin x, u into v लगा देंगे, 1 by v, dv by dx is equal to cos x को as it is रख लिया, multiplying, log of sin, log है, तो 1 by sin x हो जाएगा, और sin का क्या आजेगा, cos x, plus log of sin x as it is, और cos x का derivative minus sin x, dv by dx is equal to, v हमारे पास क्या है, sin x की power cos x as it is रख लिया, cos by sin कितना आजेगा, cortex आजेगा, और 1 cos as it is, cos x as it is, और cos by sin cortex, minus, plus minus, minus sin x को उमने आगे लिख लिया, और क्या आजेगा, log of sin x, इन दोनों sin x के multiply निग रहें, क्योंकि ये लोग की angle में, और ये हमारे पास है, single sin x है, अब दोनों की जो value आई थी, वो equation first में put कर देंगे, put in equation, first dy by dx is equal to, ये हमारे पास du by dx, plus dy by dx, दोनों की value put कर देंगे, next है question number 10, x की power x cos x plus, x square plus 1 by x square minus 1, let y is equal to, ये मारे पास एक function है, इसको u और v में दो parts में अलग अलग किया, फिर हम इसका derivative करेंगे, u is equal to first function हमारे पास क्या, x की power x cos x, taking log both side, अब log of u is equal to log of x की power x cos x, ये पूरा का पूरा आगे आजेगा, x cos x into log x, अब function हमारे पास कितने होगे, 1, 2, 3, तो 3 में हम कैसे लगाएंगे, पहले 2 को as it is 3rd का derivative, फिर 1st और 3rd को as it is 2nd का derivative, फिर 2nd और 3rd को as it is 1st का derivative, देखो कैसे, log of u का 1 by u, du by dx is equal to, x और cos x को as it is rखा, multiplying log x का derivative क्या आजेगा, 1 by x, plus x और log x को as it is rखा, cos x का क्या आजेगा, minus sin x, plus cos x और log x को as it is rखा, x का derivative क्या हो गया, 1, फिर du by dx, x 1 by u है, u को इदर लेके आएंगे, u हमारे पास क्या है, x की power x cos x है, into x से x कैंजल हो जेगा, क्या आजेगा, cos x minus plus minus minus x sin x है, log x है, plus cos x है, log x है, दूसरा function हमारे पास क्या है, v, v हमारे पास क्या है, x square plus 1 by x square minus 1, differentiate with respect to x, simple कर देंगे, u by v की form apply कर देंगे, dv by dx है, is equal to u by v की form कैसे apply करते है, v का square, v हमारे पास क्या x square minus 1 का all square, फिर function को as it is रखेंगे, उपरवाले का derivative, x square का क्या आजेगा, 2x और 1 का 0 हो गया, minus है, first हमने as it is रखेंगे, और second का derivative क्या आजेगा, 2x, फिर 2x के हमने अंदर multiply कर लेंगे, क्या आजेगा, x square minus 1 into 2x, minus x square plus 1 into 2x, dv by dx is equal to, इसके multiply करेंगे, क्या आजेगा, 2x cube minus 2x minus, 2x square x square minus 2x cube, और plus minus minus 2x, 2x cube से 2x cube, cancel हो जाएगा, क्या आजेगा, minus 4x divided by x square minus 1 का all square, जो मारे पास value आए, उसको हम first equation में put कर देंगे, du by dx क्या था, x की power x, cos x into cos x minus, x sin x log x plus cos x log x, minus dv by dx क्या आया है, 4x by x square minus 1 का all square, ये थे हमारे पास question number 10, next question हम next video में करेंगे, okay, thank you,